FoodInvites में आपका स्वागत है। आपका व्यवसाय, आपका नियंत्रण। मेनू प्रबंधन में उत्पाद ऐप। आपका व्यवसाय स्वादिष्ट व्यंजनों के मेनू या सूची का प्रबंधन करता है। ये मेनू या सूची प्रिंटेड या डिजिटल फॉर्मेट में भी हो सकते हैं। ग्राहक उत्पादों की अपडेटेड जानकारी जैसे उत्पाद का विवरण और उत्पादों की वास्तविक फोटो को देखना पसंद करते हैं। ग्राहक आमतौर पर महत्वपूर्ण घटक, विभिन्न अनुकूलन या एड ऑन और नवीनतम सही मूल्य देखना चाहते हैं। यह व्यापार और ग्राहक दोनों के लिए कीमती समय बचाने में भी मदद करता है। एक व्यवसाय के रूप में आप बेहतर लाभ के लिए अधिक ग्राहकों की सेवा कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि आप कैसे FoodInvites उत्पाद ऐप का उपयोग करके मेनू में प्रदर्शित होने वाले उत्पादों को आसानी से जोड़ सकते हैं। लॉगिन करें और लॉन्च पैड पर पहुंचें। मेनू प्रबंधन अनुभाग तक स्क्रॉल करें। उत्पाद ऐप पर क्लिक करके उत्पाद डैशबोर्ड लॉन्च करें। शीर्ष पर हम क्विक एक्शन देखते हैं, जो कि उत्पाद जोड़े, लाइब्रेरी में से चुनें और पुनः प्रकाशित करें हैं। उसके बाद हम गाइड एक्शन को भी देखते हैं। ये गाइड एक्शन आपके उत्पादों में संभावित दिक्कतों की पहचान करने में मदद करते हैं। आप गाइड एक्शन पर क्लिक करके दिक्कतों और उन्हें ठीक करने के समाधान के बारे में जान सकते हैं। आगे हम उत्पाद आंकड़े देखते हैं। इसमें प्रयुक्त और अप्रयुक्त उत्पादों की सूची होती है। जो उत्पाद किसी भी मेनू में उपयोग में नहीं हैं, वे अप्रयुक्त उत्पाद कहलाते हैं। अप्रयुक्त उत्पादों की सूची देखने के लिए अप्रयुक्त उत्पादों को दिखाएँ पर क्लिक करें। उसके नीचे उत्पाद ग्रिड में हम सभी उत्पादों को देख सकते हैं जो रजिस्ट्रेशन के समय या बाद में हमने अपने मेनू के लिए बनाए थे। अपने मेनू में एक नया उत्पाद जोड़ने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं। हम एक नया उत्पाद जोड़ सकते हैं और सभी जानकारी प्रदान कर सकते हैं, या हम लाइब्रेरी में पहले से मौजूद उत्पाद को खोज सकते हैं और एक क्लिक से आसानी से उसे जोड़ सकते हैं। अब हम देखेंगे कि कितनी आसानी से हम लाइब्रेरी से नए उत्पाद को जोड़ सकते हैं।
लाइब्रेरी में से चुनें पर क्लिक करें। आप कई भाषाओं में किसी भी उत्पाद का नाम खोज सकते हैं। किसी उत्पाद का चयन करने के बाद पूर्ण पर क्लिक करें। उत्पाद डैशबोर्ड पर वापस जाएँ। बढ़िया, अब हमारे पास एक नए उत्पाद है जो कि उत्पाद ग्रिड में देखा जा सकता है, वो भी एक नए आइकन के साथ। संदर्भ मेनू पर क्लिक करें और उत्पाद को हम व्यावसायिक आवश्यकताओं के अनुसार संपादित करेंगे। ध्यान रखें, लाइब्रेरी से उत्पाद जोड़ना उत्पाद जोड़ने का सबसे आसान तरीका है और ज़्यादातर हमें ऐसे उत्पाद मिल सकते हैं जिसे हम आवश्यकतानुसार संशोधित कर सकते हैं। यदि हम लाइब्रेरी में अपना उत्पाद खोज नहीं पा रहे हैं तो देखते हैं कि हम कैसे एक नया उत्पाद शुरू से बना सकते हैं। उत्पाद जोड़े पर क्लिक करें। उत्पाद जोड़ने के डायलॉग बॉक्स में हम उत्पाद का नाम और विवरण डालेंगे। फिर हम अपने उत्पाद में सामग्री जोड़ेंगे। कृपया हमारे सामग्री ऐप वीडियो को देखें जिससे आप अपने उत्पाद में सामग्री जोड़ना सीख सकते हैं। स्वाद जोड़ने के लिए संपादित पर क्लिक करें। यहाँ हम पहले से उपलब्ध स्वाद देख सकते हैं। पहले से उपलब्ध स्वाद में से किसी का चयन करें या आवश्यकतानुसार उन्हें हटा दें। यदि आवश्यक हो तो हम नया बनाए का उपयोग करके नए स्वाद बना सकते हैं। इसी तरह हम खाद्य लेबल जोड़ सकते हैं या संशोधित कर सकते हैं। हम उत्पाद की उपलब्धता को ऑन या ऑफ करके उसके उपलब्धता को नियंत्रित कर सकते हैं। इसके बाद हमें बेहतर ब्रांडिंग के लिए उत्पाद का एक प्रमुख फोटो अपलोड करना चाहिए। यदि आपने अभी तक नहीं देखा है तो हमारे फोटो ऐप वीडियो को देखें ताकि आप अपने उत्पाद में फोटो जोड़ना सीख सकें। यदि आवश्यक हो तो हम उन्नत सेटिंग पर क्लिक करके अधिक कॉन्फ़िगरेशन सेट कर सकते हैं। फिर सेव पर क्लिक करें। बढ़िया, अब हमारे पास एक नया उत्पाद है जो कि उत्पाद ग्रिड में देखा जा सकता है, वो भी एक नए आइकन के साथ। नए बनाए गए उत्पाद के संदर्भ मेनू पर क्लिक करें, उसे अपडेट करने के लिए संपादित करें चुनें। ध्यान दें कि हम एक से अधिक भाषाओं में नाम और विवरण जोड़ सकते हैं और उन्हें सेव कर सकते हैं।
इस त्वरित डेमो में हमने उत्पादों को बनाने के तरीके सीखे। यदि आपको किसी भी प्रकार की सहायता की आवश्यकता हो तो बिना संकोच किए हमारे व्हाट्सएप सपोर्ट चैनल पर संपर्क कर सकते हैं। हमारे YouTube channel at the rate FoodInvites को सब्सक्राइब करें। FoodInvites उत्पाद समूह ऐप के बारे में जानने के लिए अगले वीडियो पर क्लिक करें।